हलो फ्रेंज कैसे आप लोग तो 15 जुलाई 2020 को ICI का एक नोटिफिकेशन जो है वो आ चुका है और जिसमें आप लोगों को यह बताया है कि क्या चीज़ें आप लोगों के अटेंब के लिए 2020 के लिए रहेंगी और क्या नहीं रहेंगी दोनों की उपर बात किये उन्होंने तो चलिए आज अपने बात करते हैं उसमें क्या कुछ कवर है क्या कुछ कवर नहीं है तो सबसे पहले जो फर्स पर आप लोगों को देखे रखा है उसमें ये डेट अमारे लिए बहुत काम की है डेट पर मैं अंडलाइन कर देता हूं चलिए जी 30th April 2020 तक MCA की तरफ से जो भी amendments आएंगे जो भी notifications आएंगे जो circular आएंगे जो rules आएंगे वो ही आप लोगों के इस attempt के लिए applicable रहेंगे ये आप लोगों को धान में रखना चाहिए बराबर ठीक है कोई इंजर नहीं इसके अंदर दो तो 30th April 2020 तक के ही amendments जो है वो आप लोगो के November return के लिए applicable रहेंगे उसके बात के नहीं रहेंगे सर यह amendment हमको मिलेंगे कहां पे मिलेंगे भाई आटीपी आजाएगी तो आटीपी में सारे amendments आजाएंगे उसके बाद में हम लोग यहां पे amendment class करेंगे आप लोगों को मिल जाएगी टेंजरी रहें हैं हब inclusion exclusion की बात करे हैं बुला इंटायर कंटेंट जो है जो आपका जुलाई 19 वाला स्टेडिमेंट है उसमें जो कुछ लिखा हुआ है वो सब आपके कोर्स में कवर है और बाकी रोने बोल दिया जो मैंने अभी बूला था अमेंडमेंट्मेंट्स के लिए भाई आटीपी नवंबर 2020 का पढ़ना पड़ेगा उसमें सब कुछ आपका कवर रहेगा ठीक है उसके अलावा कुछ भी आने वाला उससे बाहर कुछ भी नहीं है फिर आपको एक लिस्ट यहां पर दे दिए कि कुछ sections हैं 12-13 sections जो आपके course से exclude हैं यानि इनको नहीं पढ़ना है तो अगर नहीं पढ़ा है तो खुशकबरी मत पढ़ना चिनों ने पढ़ लिया कोई बात नहीं आगे future में कभी कि यह course में आपके journey में काम आ जाएंगे फिलाल के लिए उनको पढ़ने का जुरूत नहीं है तो मैं इसको थोड़ा सा easy आपको समझा देता हूँ डीटेल के साथ में बता देता हूँ आपको देखें यह sections कायद है prospectus and allotment of securities आपका जो point है आपका जो chapter है उसमें से section 24 जो सेभी के powers की बात करता है वो नहीं है section 30 allodisement of prospectus नहीं है 33 जो application form के issue की बात करता है कि 7 application form किस तरह से issue होगा तो वो भी आपके course में नहीं है इस वक के लिए ठीक है 38 जो personation के punishment की बात करता है वो भी नहीं है और 41 में जो मारा GDR है global deposited receipt वो भी आप लोगों के अभी इस सेटेंब में applicable नहीं है अब share capital में जब भी अबट पहुँच गे तो starting में आपको topic मिलेंगे 44 nature of share और adventure नहीं है भाई जब unlimited company limited में convert होती है वो भी नहीं है और nomination के भी death के बाद में nominee को shares मिलेंगे उसके क्या powers रहेंगे वो भी अभी आपके course में नहीं है ठीक है deposit वाले chapter में से section 75 जो fraud के उपर damages की बात करता था वो भी कया अभी आपके course में नहीं exclude हो गया charges वाले chapter में जो register maintain करता है register of charges to be kept by register as well as register company maintain करती है वो दोनों ही आपके course में नहीं है तो फटा-फट से हमने देख लिया कि ये sections पढ़ने नहीं है आपके course के अंदर cover नहीं है चलिए जी company's एक ही बात होगी अचा सर ये last में क्या बुला है और वही बुला है बही जुलाई 19 का स्केडिमेंट पढ़ो और नवेंबर 20 के लिए जो आटीपी आएगा उसको पढ़ना आपका course cover हो जाएगा ठीके जी आई आगे बढ़ते हैं अब इंडियन कोंट्राक में इनोंने बुला 123 onwards पढ़ना इसमें भी सेम वही है जुलाई 19 का स्केडिमेंट पढ़ो नवेंबर का आटीपी पढ़ लेना और एक मज़ेदार चीज बोली section 1 से 122 तक को अवोइड करना यह पढ़ते ही कितने लोग के message आगे सर मज़ा आ गया सर एक से 122 section IC ने हटा दिये सर इस बार आई नहीं रेजर बेटा पहले सी तुम्हारे course में नहीं थे यह section आप लोग foundation के अंदर पढ़ते हो यहां आपके course में नहीं था यह अगर अभी के course में कहीं इन section का कोई question आ जाए या कहीं किसी question में सबोज करो agency पढ़ रहे हो अब उसमें हमने consideration वाले कोई topic का हमने reference दे दिया section 25 का बराबर क्या कहीं quasi contract का reference दे दिया ठीक है या कहीं पर भी minor का कोई topic आया और हमने Indian contract का कोई reference दे दिया तो चलो ठीक है भाई इस Indian contract में जो भी आपके course में है उसमें 1 से 122 का कोई reference आ जाए तो क्या आप उसको चाहें तो avoid कर सकते हैं ठीक है लिग भी दें बराबर वही study material वही RTP वो सब आपको पढ़ना amendments से आये तो उधरी मिल जाएंगे आपको tension नहीं ठीक है और सबसे बड़ी आची सब चीजे broad manner में हैं तो इसलिए जो जो वहाँ है वो सब आपके course में है जनरल clauses act में भी वही बात कही गई है कोई changes नहीं आप जुलाई वाला study mat पढ़ो और साथ में RTP पढ़िये बस सर पढ़नेंगे बिलकुल amendments आते ही जैसे RTP issue होती है आप लोगों के लिए amendment की class यहां पे upload हो जाएगी interpretation वाले में भी same है इसमें तो amendments ही नहीं interpretation है यह तो जो कुछ study mat में आपको देके रखा है significant rules, principles, God manner में जो कुछ है वो सब कुछ यहां से पढ़ना चाहिए इन्होंने बुला है clear matter चलिए note भी देख लेते है July 19 edition of the study mat 11 for November 20 examination ठीक है amendments आएंगे November 20 वे याद करवा दिया आप लोगों को इन्होंने कि बिटा दो चीज़े पढ़नी है study mat पढ़ लो बराबर जो July 19 edition का है और नया वाला RTP पढ़ लेना बस इतन commission सारे sections note कर लेना जो आपके course में नहीं है बराबर और आगे बात करेंगे जब RTP आ जाती है चोड़ा सा वीडियो thanks a lot पढ़ते रहिए बर्स